हेलो दोस्तों हमारे यूटूब चैनल सर्व मंगल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे यदि आप शुक्करवार के ये चमतकारी उपाय करेंगे तो आपकी सभी मनोकामनाएं पूरण हो जाएंगी यदि आपके घर में नेगिटिव एनर्जी का प्रभाव है तो उस घर में रहने वाले लोगों की सोच भी नेगिटिव हो जाती है नेगिटिव सोच से कारियों में सफलता नहीं मिलती और धन की आनी होती है आप शुकरवार के ये उपाय अपना कर इन परशानियों से बच सकते हैं ये उपाय है नमबर एक शुकरवार के दिन किसी विवाहित इस्त्री को सुहाक का समान जैसे चूडियां, कुम-कुम, लाल साडी या अन्य शिंगार का कोई भी समान दान में दें इस से देवी लक्षमी प्रसन होती है नमबर दो, किसी मंदिर में ब्रामन को या किसी गरीब व्यक्ति को दूद या दूद से बने पदार्थों का दान करें शुकर ग्रह के लिए आप चांदी, चावल, मिश्री, श्वेत वस्त्र, श्वेत चंदन, दही, आदी का दान भी कर सकते हैं यह दान भी आप किसी ब्रामन को या किसी गरीब व्यक्ति को ही दें नमबर तीन, शुकर वार का फल पाने के लिए आप शुकर वार के मंतर का जाब करें मंतर है ओम शुम शुकराय नमा इस मंतर का जाब कम से कम 108 बार अवश्य करें दोस्तों, शुकर वार को ये चमतकारी उपाय करके आप लाप प्राप्त कर सकते हैं नमबर चार, शुकर वार के दिन, तीन कुवारी कन्याओं को अपने घर पर बुला कर उन्हें खीर खिलाएं और दान में वस्तर भी दें, धक्षिना दे कर विदा करें ऐसा करने से मा लक्ष्मी प्रसन होती है और धन की प्राप्ती होती है शुकर वार के दिन, शाम को गाई के घी का दीपक घर में इशान कोन में जलाएं दीपक जलाने के लिए आप लाल रण के धागे का परियोग करें और दीपक में थोड़ी सी केसर भी डाल सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो किर्प्या वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आप इसी तरह की और भी जानकारी प्राप्त करना चाते हैं और हमसे जुड़ना चाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें धन्यवाद